गुद मॉर्निंग सेवन क्लास टुड़ी वियर गुइंग टू रीड चाप्टर सिख्स चाप्टर का नीम है MSSS सबसे पहले हम यह जानते है MSSS क्या है MSSS Microsoft Office का एक प्रोग्राम है एक पार्ट है जिसके अंदर हम क्या करते हैं हम डाटा को की एंट्री करते हैं और डाटा बेस बनाते हैं सबसे पहले Microsoft Access is a relational database management system for Windows data MSSS क्या है relational database management system है भी इसके पैकेज फळो टासक इन भी पर्फर्फ़रम इसके अंदर MSSS के अनदर हम क्या कर सकते हैं Kayla जो टासक μας technology filtering कर सकते हैं एक डाटा बेस क्रिएर कर सकते हैं हम the report परक्षकaste है मिला सकते हैं क्यूर लगा सकते हैं ते लिएेंसंगे है सबसे पहने है इसमें फेलो नह्म फिल्ड किन जो हम्मारा सबसे मेंनिम्फूल जो सबसे पहले हमारे field जो हम बनाते हैं वो meaningful होने चाहिए meaningful होनी चाहिए और उसके अंदर बिना space की हम जो उसका नाम रख रहे हैं वो बिना without space होना चाहिए जैसे कि हमने field का name रखा S name S name क्या है यहां पर surname F name क्या है यहां पर first name do b क्या है date of birth address one क्या है first line of address टाउन पी कोड पी फोन एक्सेक्टरा यू यू cannot have to fill with the same name हम same name के साथ दो फिल्ड जो है हम नहीं बना सकते जो हम टेबल क्रियेट करेंगे टेबल में हम जो सबसे पहले लेंगे उसको हम बोलेंगे field name जो हम data entry करने के लिए हम एक name रखेंगे field का उसका नाम लिए उसको बोलते हैं field name उसके बाद है field type की field की type कैसी होनी चाहिए अगर हमारी field type f name है तो तो वो हमारा first name है तो name किस type का होता है alphabet type का character type का और अगर हम फोन नंबर लेना है तो फोन नंबर में क्या आती है numeric आते हैं तो वो किस type का होगा numeric field type text for text and wool numbers that are not going to be used in calculation example is phone number तो phone number के लिए हम कैसे type यूज करेंगे numeric type और name लिखने के लिए character type date, time for date and time date or time के लिए हम कैसे field type यूज करेंगे date or time के numeric यूज करेंगे currency for money, money के लिए हम कौन सी field type यूज करेंगे currency type के yes or no for true false logical value merit के लिए के लिए yes or no field field could be logical वो logical भी हो सकती है उसके बाद है field length हमारी जो field हम उसकी length decide करेंगे this has to be fixed so you need to plane your database structure beforehand हम अपनी table create करने से पहले हम उसकी जो field की length है वो भी हम पहले से ही decide करके रखेंगे उसके बाद है required field की हमें field कितनी चाहिए वो भी हमें पता होना चाहिए उसके बाद है primary key की primary key क्या होती है primary key वो होती है जो unique होती है वो किसी के साथ match नहीं होती है हम अपनी table में हर एक table में primary key रखते हैं जो unique होती है जो हमें ये बताती है अलग अलग बच्चे का record बनाती है हम इसके अंदर primary key किस को लेंगे अगर हम student की table बना रहे हैं तो हम primary key रोल लंबर को बनाएंगे रोल लंबर सम भी बच्चे का अलग अलग होता है अगर नेम को प्रामरी की बनाते है तो हमारे नेम तो किसी वी बच्चे के टू नेम एक गप दू बाइघे लिए स्टरिफड ससब्त करते हैं सबसे पहले हम स्विच्वां computer अपने computer का स्विच ओन करेंगे क्लिक करेंगे स्टार्ट बटन पर स्टार्ट बटन पर क्लिक करने के बाद हम करेंगे एमस असेस पे तो हमें यह स्क्रीन जो है दिखाई देगी उसके बाद क्या करेंगे हम click on create a new database using blank database and click ok button हम create a new database पे click करने के बाद हम blank database पे click करेंगे और फिर हम ok button press करेंगे ok button press करने के बाद हम क्या करेंगे type करेंगे employee in the name box as shown in this screen click create button हम यहाँ पर file का name देंगे employee और हम create पे click करेंगे तो हमारा क्या होगा database जो है वो create हो जाएगा उसके बाद create table in design view हम design view में में अपनी table create करेंगे by default tables tab is selected by default क्या होता है हमारा table का tab जो है वो select होता है और इससे अलग हम अपनी queries form report को भी select कर सकते हैं इसमें से creating a new table new table create करने के लिए हम new पे click करेंगे new button पे click करेंगे data sheet view को select करेंगे okay करेंगे तो हमारी जो है यह हमें screen जो दिखाई देगी इसके अंदर हम फिल्ड के name डालेंगे हम यहां डालेंगे जैसे employee की ID surname date of birth phone married wage जो भी हम इस यहां पर फिल्ड में फिल्ड के नेंस में हम फिल्ड डालेंगे और इधर हमारी data type की हमारी फिल्ड जो है वह किस टाइप की होनी चाहिए नंबर में होनी चाहिए character में होनी चाहिए वह हम उसको उसी के according यहां पर हम उसकी फिल्ड डालेंगे उसकी बाद क्या करेंगे इंदा फिल्ड फिल्ड नें बॉक्स टाइप employee ID एंड प्रेस टैब वांस स्क्रीन शूड लुक लाइक इस हम जब इन में फिल्ड डालने के ब शूड़ा लें उसके बाद है यह जो स्ट Only封ट करेंगे हम हर अक सब्से फेले सरनेम डालेंगे उसकी फिल्ड डाला सरनेंं। सरनेम की फिल्ड टाइप क्या होगी कार्यक्रेटों सब kingdom टाइब क्षिर उसके आपंद करेंगे म aos कफिलद डाला Libra10-re IG से शर्राइब करने के अभाए व्हीं करेंगे वाद टू ट्याइब करेंगे ऑ आपंद नेमे कुण हे collar टेबल सेफ करेंगे म Pat external नेमे डेम काी warning पर बनाई थी वह आ गई हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारी टेबल का का टेबल ओपन हो जाएगी देखो यह मैं आमने जो जो डाला था सब डाला था एस ने डियोंगी डाली थी फो नंबर मेरेड यह सब ने डाला था अब हम इसके अंदर डाटा की एंटरी करेंगे आज हम इतना ही करेंगे इस चाप्टर को अच्छे से रीड करना